देश में लॉकडाउन किया गया है ऑप गलाच्ब के चलते अपराधियों के उसले भुलंद है जिस प्रकार से ठ्या बलतकार की वारदाते आपको अक्सर देखने को मिल जाती है नमस्कार महमित और आप देख रहें गामा टाइम्स आज आपको बताएंगे किस प्रकार से संत्र उसने संत को मौत के घाड उतार दिया था दा किसी प्रकार से उनकी जान को ना बचा पाने के बाद से लगातार विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं संत्र समाज और हिंदु समाज की योड़ से कि उनको न्याय मिलें और किसी भी तरह से कहीं भी कोई भी बचना पाए जो भी बीड तंत्र में थे उसको पुलिस प्रिशाशन गिरफतार करे और कड़ी से कड़ी सजा दे तो वहीं पर उत्तर प्रदेश से सुल्तानपुर से अचारे की टीम पहुंची सुसील गिरी महराज संद के घर पर और जाना उनके परिवार का हाल और किस तरह से परिवार ने बताई बड़ा खुलासा किया कि वहां पर किस तरह से जो संद गिरी महराज थे शुशील वह लगातार वीडियो कॉलिंग के द्वारा और फोन के द्वारा लगातार अपने परिवार का हाल चाल लेते थे एक बड़ी बात भी सामने आई थी कि 11 साल के ने घर छोड़ दिया था और जब 10 साल बाद अपने परिवार वालों से बात की थी तो उनों ने बताया था कि अब वह संद समाज में आ चुके हैं अब उनसे कोई भी नाता परिवार ना रखे तो वहीं पर सुशील संद्गरी महराज की माता ने किया सरकार और प्रशाशन से गुहार लगाई कि उनके बेटे को नयाय मिले जिस तरह से उनके बेटे की अत्या की गई है उसी तरह से उन आरोपियों को भी मौत के गाट उतार दिया जाए तो आए डालते नजर एक संसनी के इस खुलासे पर किस तरह से पीड़ित परिवार सुशील संद्गरी महराज महराजी के घर पे जिनका पूरा नाम गाउं का सियो नरायन दूबे था जो चादा के निवासी थे और उनकी माता जी हैं जो कि काफी दुखी और काफी पीड़ित हैं माता जी ये बताइए आपके लड़के का जो हत्या हुई है पाल घर में उसमें आप क्या चाहती हैं सरक क्या चाहती है मतलब सरकार उनके साथ ऐसा क्या करें मतलब आपके बच्चे को मारे तो आपको दुखी हो तो आप चाहती हैं आपके बच्चे के हत्ते हुई तो उनको भी फांसी होनी चाहिए आप उनकी बहान है इस जो भी घटना करम हुई है वो पूरा देश देख रहे हैं आप भी देख रहे हैं इस घटना करम में आप क्या कहना चाहेंगी इस घटना क्रम में मैं यही कहूंगी कि दोशियों को शजा मिले और मेरे भाई को न्याय मिले और जो भी भारती दंड संहिता में कठोर से कठोरतम दंड हो वो उने मिले क्योंकि उन्होंने कुरूरतम अपराद किया है और उस वीडियो को देखने के बाद आपको लगेगा कि इससे ज्यादा विभस द्रिश्य है शायद ही कोई हो सकता है महराज जी के हत्या के पहले एक दिन उनका वीडियो कॉल आया था वीडियो कॉल के जरीए परिवार से बात किये थे आपका नाम क्या है जी मेरा नम योगेस दूबे आपके अलग थे उनके बतीज में उनके भतीज तो लास्ट टाइम में उन्होंने जिस दिन उनकी हत्या हुए उसके एक दिन पहले से वीडियो कॉल से बात किये थी redistrib really कुल से कितने ब 얼ों से बात हुई थी त्टिर्ण हमारे एंट्य यह जितने लोग हैं यह सारे के सारे आपके परिवार ही आपके माताजी यह आपके भाई हैं और ये सिश्टर हैं सबसे बात हुई थी हम लोग कुशे के बाद आपको पता चला कुन की हथ्या हो मतलब वीडियो कौल आया था दो से तीन दिन पहले, दो तीन दिन के बाद आप हत्या को जनकारी मिली उसके पहले कोई सुचना ही नहीं मिला, अगर जो हैं मेडिया ना होती या और भी लोग जो फेस्बूक के शेयर कह रहे थे, उनके माद दिन संदों के इस बाते पता चली नहीं, तो हमको इन सब के बारे में पता ही नहीं चुटता दो संदों के हत्या से पूरी जो है हिंदू समाज, सादू समाज सब काफी दुखी हैं और जैसे कि घर पे लोगों का आना जाना ताता लगा हुआ है और यहां भी कुछ मीडिया की टीम भी आके गई है और अभी हमारे सामने हैं बजरंग दल के जो है युवानेता विकास स जी जो परताब गड़ से हैं और मौके का जाजा लेने के लिए आए हैं यह आप यह बताइए विकास जी यह बजरंग दल से हैं जैसे घर में इतनी बड़ी घटना हुई है एक समाज को उपर और आप हिंदुत्तों के लिए काफी लड़ाई लड़ रहे हैं अपना सब कु निर्मम निर्मम तरीके से जिस तरीके से हत्या हुई है इसका बयान करने के लिए मेरे पार सब्द नहीं है जो है कि मैं कि सब्दों में बताओं कि किस प्रकार से हत्या हुई है जिन लोगों ने वीडियो देखी हो कि उन्हें पता होगा उनके परिवार तक मैं पहुंचा ह माताजी भी यही चाहती है कि जिस प्रकार से इनके बच्चे को निर्म पर मारा गया है उस प्रकार से आूपियों के उपर जो सिए जहां जौने के पाद जो दोशी पाए जाए मामले में जिनका हाँ वहां पर प्रसासन भी था लगवग 15 पुलिस वहां पर उपलबद दिखाई थी वीडियो में और उनके पास फिच्ट वगएरा भी थे पुलिस की मौझूदगी में वीडियो में जैसा कि देखा गया पुलिस की मौझूदगी में उन्हें मारा जा रहा है महत्माओं को मारा पुलीस का सरड ले रहे हैं, पुलीस उनको नहीं बचा रही है, उसके विसे माप क्या कहना चाहते हैं। यह उनकी सोची रननीत के तहट था, और उनकी एक एक NCP का नेता भी उपस्तित्ता, और मुझे इस प्रकार से बाबाजी उनके हाथो को जाके पकड़ते हैं, बाबाजी कहां जटके और किरारे हो जाता है, उसके पास पिस्टल भी था, और 15 लोग थे, अगर चाहते हैं इनको इतनी तो ट्रेणिंग दी ही गई होगी, यहां भीड को कैसे कंट्रोल करना है, जबकि वहां पर ऐसा कुछ नहीं दिखा जो है, कि भीड को कंट्रोल करना है, जैसे हत्या करवाने में उनका हाथ रहा हो जो है, मुझे तो ऐसा लगता है, चाह तक मेरा मानना है, और यद यह वीडियो वाइरल नहीं हुआ होता, तो आज इस्ति परिस्ति कुछ और होती है, यह वीडियो वाइरल हो गया, जिसे पुरा देश जान गया, कि वहां पर क्या हुआ है, अगर यह वीडियो वाइरल नहीं हुआ, तो हम लोगों को पता ही निशल पाता कि एसीजन क्या हुआ माझने को संप्रदाइक संख्या में यहां से कू्छ करने के लिए तयाव है, сंस्फेन więi साथू का पूरा नागा साथू वो पूरा महरालगर के लिए रमानगी करने आतो कि आपका बंजढ़ कрок और विश्योंं हिंडू परसद और उनके साहीते जो भी हिंडू समाज को ज्यादा मानते हैं तो सब कूछ करने वाले हैं माहराष्ट के लिए लागडाउन खतम होने के बाद हिंदू समाज अखारा परिसित के आवान पर वहां के लिए कूछ करेंगे हम लोग तयार हैं तीन तारीक लागडाउन खतम होगा उसके बाद हम लोग जो है अखारा परिशित के आवान पर हम सभी माहराश की लिए कुछ करेंगे उसके बार हम लोग कारिवाई की मांग करेंगे अंदोलन करेंगे सरकार की इंच से इंच बजा देंगे यदि पिडित परिवार को न्याय नहीं मिरातो है जैसे कि उद्धो ठाकरे जो कि सुसेना से हैं और हिंदु वादी नेता रहे हैं आज तक जो है हिंदुत के बारे में ही लड़ाई लड़े आज उनकी ही सरकार में इतनी बड़ी निर्शन सत्या भी संदो की होती है इसके विशे में आप उधव ठाकरी जी के बारे में क्या करना चाहेंगे, यह मुझे अब नहीं लगता कि अब उनकी हिंदुवादी छबी बची रह गई है, इस गर्टना के बाद तो सपस्ट हो गया उनकी कोई हिंदुवादी छबी है ही नहीं, जब तक था जब तक थी उनके पिता जी की थी जब तक वह राज नेती में नहीं जब सत्ता के लालच में जब कांग्रेश जैसी पाकी सी उनका गरबंदर करके सत्ता सत्ता ले सकते हैं तो उनके बारे में मैं कुछ कहना नहीं चाहूंगा बागी सब लोग सहम समझतार हैं बस ना चाहिए सिधा सिधा उनको मित दंद की सजाव होनी चाहिए इससे कम कुछ नहीं जैसा कि बता दें कि जो निर्मन साध्वों की हत्या हुए है उनकी माता जी है और उनके ये फोटो भी कुछ दिन पहले गई है सुसिल गिरी महाराज जी का और उनके पीता जी है स्वरगी डामदुला रतुबे जी जिनकी भी जो है 24-3-2016 में डेथ हो चुकी है और वो 11-12 वर्स की उम्र से ही घर से निकल चुके थे और जो सन्यासी होते हैं अपना घर बार त्याग कर देते हैं अपने धार्न समाज के लिए और उनकी निर्मा महत्या ये देश बरदास नहीं करे और काफी शंख्या में लोग लागडाउन खतम होने के बाद महारास सरकार के लिए सबसे बड़ी चुनोती है क्या इतनी बड़ी भीड को महारास सरकार सम्हाल पाएगी विशंदु परसत बजरंग दलन और जहां से जुड़े थे आखाडा निर्मोही आखाडा और जितने भी सादु संत समाज हैं ये क्या उद्धो ठाकरे सम्हाल पाएंगे वहां की पुलिस परसासन सम्हाल पाएगी उनके लिए सवालिया निसान है देखते हैं इसके आगे क्या होता है